एवरीवन, मैं khushbu और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel education tech flow. तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं DELED, यानी कि जो आपका Delhi diet है, आपका टीचिंग कोर्स है, आप बीएड कर रहे हैं, बीएलएड कर रहे हो, DELED कर रहे हो या फिर कोई भी अदर कोर्स जो कि टीचिंग से रिलेटेड हो आप वो कर रहे हो, तो उसके लिए आपके लिए ये सब्जेक्ट बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, ये टॉपिक आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो इससे पहले कि हम फर्स्ट वीडियो कवर कर चुके हैं जिसमें हमने growth and development के बारे में हर चीज़ डिस्कस की थी कि growth and development क्या है, इन दोनों में क्या क्या डिफरेंस है, इसकी क्या क्या डेफिनेशन है, तो उन सब के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। हम हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में पढ़ रहे हैं जिससे हमें कोई भी परेशानी ना आए। तो आज की वीडियो में हम principle of growth and development पढ़ेंगे कि वृद्धि एवं विकास के सिद्धांत, इसके क्या क्या सिद्धांत है, किस तरह से इन सिद्धांतों को बनाया गया है, इन सिद्धांतों में क्या क्या लिया गया है, किस तरह से हमारा विकास और डेवलपमेंट डेवलपमेंट होता है, हमारे ग्रोथ और डेवलपमेंट किस तरीके से होता है, यही सब हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो और जानते हैं growth and development के सिद्धांत की क्या क्या प्रिंसिपल्स हैं growth and development के। तो सबसे पहले निरंतरता का सिद्धांत, इसे प्रिंसिपल ऑफ कॉन्टिन्यूटी भी कहा जाता है। प्रिंसिपल ऑफ कॉन्टिन्यूटी आप इसके नाम से समझ सकते हैं। कॉन्टिन्यूटी मीन्स कंटिन्यूअसली, जो कि लगातार चलता रहे, निरंतरता, लगातार जो ना रुके। तो हमारा विकास जो है, एक बच्चे का विकास, कोई भी व्यक्ति हो, जो व्यक्ति सांस ले सकता है, पेड़ पौधे हो, कोई जानवर हो, कोई इंसान हो, तो उन सब का विकास जो है निरंतर चलता रहता है। विकास और डेवलपमेंट जो निरंतर चलता रहता है, कभी भी नहीं रुकता। अब आप सोच रहे होंगे क्यों नहीं रुकता, क्योंकि आप जानते हैं जब हम पैदा होते हैं हम छोटे से होते हैं, बट जब हम बूढ़े हो जाते हैं तो तब भी हमारे क्या होता है, हमारी झाइयाँ पड़ जाती हैं चेहरे पे, हमारे दांत टूट जाते हैं, हमारे बाल झड़ने लगते हैं, हम बहुत कमज़ोर हो जाते हैं, हमें बहुत सारी बीमारियाँ आ जाती हैं। तो वो सब किस लिए होता है? growth and development के कारण ही होता है। हमारे अंदर खून बनना बंद हो जाता है, बट जब हम छोटे बच्चे होते हैं हम बढ़ते हैं, हमारी हाइट बढ़ती है, हमारे दांत आते हैं, हमारे बाल ग्रोथ करते हैं। तो इसी तरह से ये निरंतरता का सिद्धांत जो है ये लगातार चलता रहता चलता रहता है। अगर हम कहें तो आजीवन सिद्धांत है, आजीवन में जब तक हमारा जीवन है, जब तक हम जीवित हैं, तब तक ये सिद्धांत हमेशा चलता रहेगा। सो I hope कि आपको फर्स्ट सिद्धांत बहुत अच्छे से समझ आ गया हो कि प्रिंसिपल ऑफ कंटिन्यूटी क्या है। ना जो हमारा सेकंड है, गति की दर एक सी नहीं। सेकंड सिद्धांत है हमारा गति की दर एक सी नहीं। अगर हम इंग्लिश में इसे कहें तो speed rate not the same. Speed rate जो है हमारा वो सेम नहीं होता, क्योंकि हर इंसान, हर बच्चा जब पैदा होता है तो उसमें अपनी अलग कुछ ऐसी क्वालिटीज़ होती हैं जिसके कारण उसके growth and development, उसका वृद्धि और विकास अलग-अलग होता है। It means कोई बच्चा जल्दी से बड़ा होता है, किसी की हाइट जल्दी हो जाती है। अगर हम गर्ल्स एंड बॉयज़ की बात करें तो आपने देखा होगा कि गर्ल्स की हाइट ज़्यादा जल्दी बड़ी हो जाती है, बट जो बॉयज़ होते हैं उनकी हाइट स्लो स्लोली बढ़ती है। बट क्या होता है एंड में आके गर्ल्स फिर भी छोटी रह जाती हैं या फिर बॉयज़ की हाइट बहुत ज़्यादा निकल जाती है। तो इसीलिए गति की दर एक सी बिल्कुल भी नहीं होती। कोई बच्चा छोटा रह जाता है, कोई एकदम से बहुत जल्दी बड़ा हो जाता है, जबकि दोनों की एज सेम होती है। बट किस लिए होता है ये गति की दर एक सी नहीं है, speed rate not the same, that is why एक सी हर बच्चे की जो growth and development है एक जैसा नहीं होता। Then जो हमारा थर्ड है वैयक्तिक अंतर का सिद्धांत। अब वैयक्तिक अंतर क्या है, इंग्लिश में कहें तो थ्योरी ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंस। अब थ्योरी ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंस क्या है, मीन्स वैयक्तिक अंतर। हर बच्चे में अपनी अलग क्वालिटी होती है, हर बच्चे में अपने अलग गुण होते हैं। आपने देखा होगा कोई बच्चा बहुत ज़्यादा रोता है, कोई बहुत ज़्यादा सोता है। तो इसी तरह से वैयक्तिक अंतर का सिद्धांत कि हर बच्चे में अपनी एक अलग क्वालिटी होती है। अगर एक बच्चा यह कर सकता है देन एक बच्चा यह नहीं कर सकता। अब हम बड़े हो जाते हैं, अब सभी तो नहीं, जैसे मैं आपको पढ़ा रही हूँ इसका मतलब यह नहीं कि सभी आपको पढ़ा पाएँ। हर हर इंसान में अपनी अलग क्वालिटी है, कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, कोई टीचर है, कोई पायलट है। तो इसलिए वैयक्तिक अंतर का सिद्धांत की हर हर इंसान का जो वैयक्तिक होता है, जो उसका कैरेक्टर होता है वो सबसे अलग होता है। हर इंसान सबसे अलग है, कोई भी एक जैसा नहीं है। तो यही है हमारा थ्योरी ऑफ इंडिविजुअल डिफरेंस। जो हमारा फोर्थ है विकास क्रम की एकरूपता। अब क्या है विकास क्रम की एकरूपता, जिसे हम इंग्लिश में यूनिफॉर्मिटी ऑफ डेवलपमेंट ऑर्डर कहते हैं। तो यूनिफॉर्मिटी ऑफ डेवलपमेंट ऑर्डर क्या है, तो विकास क्रम की एकरूपता, जो हमारा विकास है, जो विकास की सीरीज है वो किस तरह से होती है। विकास क्रम में इस विकास की जो लाइन है, जो हमारी लाइन चलती है, एक सीरीज चलती है, तो हमारा विकास जो है, हमारा जो डेवलपमेंट है वो किस तरीके से होता है, मैं आपको बताती हूँ। इसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। दो पार्ट्स, जो हमारा फर्स्ट पार्ट है वो है लंबवत मस्तोन्मुखी, जिसे इंग्लिश में केपलो या केवडल भी कहा जाता है। देन जो सेकंड है हमारा प्रोक्सिमो डिस्टल, जिसको केंद्र से बाहर की ओर कहा जाता है। अब आप, मैं जानती हूँ आप ये वर्ड्स नहीं समझे होंगे, मैं आपको समझाती हूँ कि जैसे कि विकास क्रम की एकरूपता, तो लंबवत क्या होता है, लंबवत होता है बिल्कुल सीधा, तो बिल्कुल सीधा, और जो मस्तोन्मुखी है वो होता है मिस सीरीज इस तरह से। तब ये क्या है मैं आपको बताती हूँ। जब हमारा विकास होता है, एक बच्चा पैदा होता है, तो ये तो नहीं कि वो लगातार ग्रोथ करता चला जाएगा, डेवलपमेंट उसमें होती जाएगी, ऐसा नहीं होता। बल्कि जब वो छोटा होता है देन उसमें जो growth and development है वो थोड़ी स्लो होती है। देन उसके थोड़े जब दो ढाई साल का हो जाता है देन एकदम से वो थोड़ा चलना सीख जाता है, बोलना सीखने लगता है, या फिर वो कुछ सामान पकड़ने लगता है, उसकी हाइट बढ़ने लगती है, तो वो होती है मीन्स वो कोई भी व्यक्ति, कोई भी बच्चा वो एकदम से नहीं, लंबवत हिसाब से बिल्कुल भी ग्रो एंड डेवलपमेंट नहीं करता। किस तरह से करता है? इस तरह से करता है कि पहले उसकी हल्की सी ग्रोथ होगी, फिर वो रुक जाएगा, फिर थोड़े टाइम बाद होगी, फिर रुक जाएगा, देन फिर थोड़े टाइम बाद फिर रुक जाएगा। अब अगर हम लगातार बढ़ते रहेंगे तो हम पहाड़ की तरह बड़े नहीं हो जाएंगे। इसी तरह से विकास क्रम जो है वो इस सीरीज से चलता है, लंबवत नहीं चलता बल्कि मस्तोन्मुखी चलता है। सो I hope कि आपको समझ आया होगा एक व्यक्ति का विकास किस तरीके से होता है। तब जो हमारा फिफ्थ प्रिंसिपल है, हम एक बार उसके बारे में जान लेते हैं, विकास प्रारूप का अनुमान। अब क्या है विकास प्रारूप का अनुमान, जिसे इंग्लिश में एस्टिमेशन ऑफ डेवलपमेंट फॉर्मेट कहा जाता है। अब जैसे कि एक छोटा बच्चा होता है, वो कुछ भी कार्य करता है, कोई भी काम करता है, तो हम उसे देख के अनुमान लगा लेते हैं। मीन्स कोई बच्चा पढ़ाई कर रहा है तो हम कहते हैं पढ़ाई में बहुत अच्छा है, ये तो टीचर बन सकता है या डॉक्टर बन सकता है। कोई बच्चा कोई जैसे कि कुछ कार्य कर रहा है तो हम कोई काम कर रहा है, हम कहते हैं तो मैकेनिक बन सकता है, ये इंजीनियर बन सकता है। तो इसी तरह से विकास प्रारूप का अनुमान कि किसी भी बच्चे को देख के पता लगाना कि वो भविष्य में क्या कर सकता है, किस, किस जगह पे वो जा सकता है, किस फील्ड में उसकी इंटरेस्ट है। जैसे कि कोई बच्चा खेल में अच्छा होता है तो हम कहते हैं कि ये हाँ ये प्लेयर बन सकता है। तो इसी तरह से विकास प्रारूप का अनुमान, एस्टिमेशन ऑफ डेवलपमेंट फॉर्मेट को अनुमान लगाया जाता है कि बच्चे का, कि एक बच्चा किस तरह से क्या कार्य कर सकता है। देन जो हमारा सिक्स प्रिंसिपल है वो है सामान्य से विशिष्ट की ओर, जिसे इंग्लिश में फॉर्म जनरल टू स्पेसिफिक कहा जाता है। अब क्या है सामान्य से विशिष्ट की ओर? एक छोटा बच्चा है, हम यहाँ पे छोटे बच्चे का ही उदाहरण लेंगे क्योंकि एक छोटे बच्चे से ही एक बड़े होने तक का हमारे ये प्रक्रिया चलती रहती है, क्योंकि हम छोटे बच्चे से लेकर जब तक हम बूढ़े नहीं हो जाते तब तक हमारा विकास एंड डेवलपमेंट चलता रहता है। तो इसीलिए हमने यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ छोटे बच्चे की ही बात कही है। तो सामान्य से विशिष्ट की ओर, जब एक छोटा बच्चा होता है तो हर काम सामान्य करता है, मीन्स सारे काम उसके सेम होते हैं, उसे कोई चीज़ उठानी है देन वो हाथ से सीधा उठा लेगा, तो उस उंगलियों का ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करता। हम उसे पेन पकड़ाएंगे, हम उसे पैसे पकड़ाएंगे छोटे बच्चे को तो वो नहीं पकड़ पाता। अब क्यों नहीं पकड़ पाता? क्योंकि उस वो सिर्फ अपने हाथ का यूज़ करता है, बल्कि उसे उंगलियों का यूज़ करना भी नहीं आता। बट जैसे जैसे वो टाइम पीरियड के साथ बड़ा होता जाता है देन उसमें थोड़ी थोड़ी सी समझदारी आने लगती है, उसका माइंड थोड़ा डेवलप होने लगता है, जिसके कारण वो अपनी उंगलियों का भी इस्तेमाल करने लगता है। तो फिर आपने देखा होगा कि जो बच्चा दो, दो ढाई साल का होता है वो पैसे पकड़ने लगता है। हम उसे कोई चीज़ हाथ में पकड़ाएं तो वो पकड़ लेता है। किस लिए? क्योंकि वह एक सामान्य से विशिष्ट की ओर बढ़ रहा है, कि कुछ स्पेसिफिक की तरफ बढ़ रहा है। और इसी तरह से वो बढ़ते बढ़ते एक दिन बिल्कुल हर चीज़ में एकदम ठीक हो जाएगा, उसका विकास और उसका जो वृद्धि होगी वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। देन जो हमारा सेवंथ प्रिंसिपल है वो है प्रत्येक अवस्था से अपेक्षाएं। अब क्या है प्रत्येक अवस्था से अपेक्षाएं, जैसे इंग्लिश में एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम ईच स्टेज। हमारी जो अपेक्षाएं हैं वो हर स्टेज में, हर अवस्था में अलग होती हैं। किस तरह से एक छोटा बच्चा होता है उससे हम क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि वो जब थोड़ा सा बड़ा हो तो वो खुद बैठने लग जाए, थोड़ा चलने लग जाए, बोलने लग जाए, उसके मुंह से कुछ वर्ड्स निकले। जब वो थोड़ा और बड़ा होता है हम सोचते हैं कि ये पढ़ाई करने लगे, देन उसके बाद ये कुछ हम सोचते हैं थोड़ा वो बड़ा होता है कि ये कुछ काम करने लगे। मीन्स बच्चे, अब छोटा बच्चा है, उसकी मम्मी है तो उसकी मम्मी कहेंगे बेटा ये उठा के दो, बेटा वो उठा के दो, तो बच्चा उठा के देता है। तो इसी तरह से प्रत्येक अवस्था की अपेक्षाएं होती है। अब मैं इस एज में हूँ, इट मीन्स मेरे पेरेंट्स क्या मुझसे एक्सपेक्ट करते होंगे कि मैं कुछ करूं, अपने करियर बनाऊं, अपने सपनों के बारे में सोचूं, पढ़ाई अच्छे से करूं, अच्छे नंबरों से पास होऊं। तो इसी तरह से हर स्टेज की, हर अवस्था की अपनी अलग अपेक्षाएं होती है कि कोई व्यक्ति हमसे क्या एक्सपेक्ट करता है कि हम क्या करें अपनी लाइफ में, जिस हम एज में हैं उस एज में हमें क्या करना चाहिए। देन उसके बाद जो हमारा एट्थ पड़ता है प्रिंसिपल, वो है विकास लंबवत ना होकर वर्ताकार होता है। इंग्लिश में कहें तो negotiator rather than development vertical. अब इसका जो सेम थिंग है वो यही निकलता है कि जो विकास है हमारा वो लंबवत नहीं होता बल्कि वर्ताकार होता है कि एक स्टेज पर आता है, फिर होता है, फिर रुक जाता है, फिर होता है, फिर रुक जाता है। तो इस, ये दोनों थोड़े थोड़े सेम है, बट आपको यही पता करना है कि जो हमारा लंबवत, जो लंबवत है हमारा वो लंबवत और देन मस्तोन्मुखी। मैं इसका आपको एक और डिफरेंस बताती हूँ कि जब एक छोटा बच्चा होता है उसका सर होता है वो थोड़ा बड़ा होता है उसकी बॉडी से। अब क्यों होता है? क्योंकि अब वो बच्चा छोटा सा है, बट जब वो बड़ा होता है, थोड़ा बड़ा हो जाता है, तो उसका जो हेड है, जो सर है उसका, वो उसके बॉडी के हिसाब से बिल्कुल फिक्स बैठ जाता है। मीन्स अब आप दे किसी बच्चे को देखते हैं वो बिल्कुल छोटा सा होता है तो उसका सर उसकी बॉडी के हिसाब से थोड़ा सा बड़ा होता है। बट जब आप उसे बाद में देखते हैं, कुछ टाइम पीरियड बाद देखते हैं, तो आप ऐसा देखते हैं कि उसका सर जो है उसकी बॉडी के हिसाब से बिल्कुल ठीक है। तो यही होता है कि मस्तोन्मुखी और केंद्र से बाहर की ओर। अब क्या है केंद्र से बाहर की ओर? इट मीन्स कि एक बच्चा जो अब एक सर्कल है उसी के अकॉर्डिंग काम कर रहा है, बट जब वो थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, उसमें थोड़ी समझदारी आ जाती है, उसका माइंड डेवलप करने लगता है, तो वो अपने एज से थोड़े बड़े काम करने लगता है। थोड़े बड़े काम मीन्स जैसे कि अभी छोटा बच्चा है वो कुछ भी नहीं पकड़ पाता, बट जब वो थोड़ी सी एज उसकी बढ़ती है देन वो कुछ पकड़ने लगता है, पैसे पकड़ने लगता है, पेन पकड़ने लगता है, कोई सामान पकड़ने लगता है। तो इसे ही केंद्र से बाहर की ओर कहा जाता है। बट जो हमारा विकास लंबवत ना होकर वर्ताकार होता है वो यही है कि हम एक समान अवस्था में नहीं बढ़ते, हमारा विकास और डेवलपमेंट एक समान नहीं होता, बल्कि कुछ कुछ टाइम पीरियड बाद स्लोली स्लोली या फिर बहुत फास्ट स्पीड में एक टाइम पर पीरियड में होता है। उसके बाद जो हमारा नाइन्थ सिद्धांत है वो है एकीकरण का सिद्धांत। अब क्या है प्रिंसिपल ऑफ इंटीग्रेशन? तो एकीकरण मीन्स हर बच्चे का एकीकरण होता है, सबकी चीज सेम है, हर व्यक्ति में एक सब चीज सेम होती है। मीन्स हम में पैदा हुए हैं, हर इंसान पैदा होता है अपनी माँ के पेट से, देन उसके बाद स्लोली स्लोली वो बढ़ता है, हर बच्चे के दांत आते हैं, हर बच्चे की मांसपेशियां बढ़ती हैं, हड्डियां थोड़े एक्टिव हो जाती हैं, बच्चा मोटा होता है, पतला होता है, हर बच्चा चलना सीखता है, हर बच्चा बोलता है, देखता है, सुनता है, कुछ कार्य करता है। तो इसी तरह से एकीकरण का सिद्धांत है कि हर व्यक्ति में जो भी चीज़ होंगी, जो भी डेवलपमेंट होगी, जो भी ग्रोथ होगी वो सेम होंगी। हाँ, बट कुछ आप जानते हैं कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जो कि फिजिकली ठीक नहीं होते हैं या फिर कुछ बच्चे मेंटली भी ठीक नहीं होते, उनका माइंड थोड़ा कम चलता है। तो बट ये कुछ एक्सेप्शन है, इनके अलावा एकीकरण का सिद्धांत में सभी इंसानों में सभी में एक ही तरह से growth and development हो गया। माइंड तो सबका अलग होता ही है, सोच तो सबकी अलग होती ही है, सोच में हम कुछ नहीं कर सकते। तो जो हमारा लास्ट प्रिंसिपल है वो है परस्पर संबंध का सिद्धांत। अब क्या है परस्पर संबंध का सिद्धांत? Principle of inter inter relation, परस्पर सिद्धांत। तो एकीकरण का सिद्धांत और परस्पर संबंध का सिद्धांत, ये दोनों सेम टू सेम है, बट नाम अलग दे रखे हैं। थोड़ी सी आपको समझने की यही है कि परस्पर संबंध कि हर किसी का एक दूसरे से बिल्कुल सेम संबंध। ये मीन्स एक बच्चा है, मैंने आपको बताया ये एकीकरण के सिद्धांत में कि एकीकरण में क्या होता है कि सब बच्चों की जो भी छोटा बच्चा है वो पैदा होगा, वो बड़ा होगा, बैठेगा, चलेगा, उठेगा, फिरेगा, जो भी कार्य करेगा, सभी तरह से सभी बच्चे एक ही तरह से काम करते हैं। और इसी तरह से परस्पर संबंध कि सभी बच्चों का संबंध समान होता है, सभी बच्चे एक ही तरह से कार्य करेंगे कि अगर इस बच्चे के दांत आ रहे हैं तो कुछ टाइम बाद दूसरे बच्चे के भी उसी एज में आएंगे। आप जानते हैं सभी बच्चों की तो एज लिमिट है, हर चीज़ को ग्रोथ करने की, हर डेवलपमेंट करने की वो सेम ही होती है। तो I hope कि आपको सारे प्रिंसिपल, सारे सिद्धांत बहुत अच्छे से समझ आए होंगे और आपको बहुत अच्छा भी लगा होगा यह पढ़ने में, क्योंकि मुझे तो बहुत मजा आया आपको पढ़ाने में। अब आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आप किसी और सब्जेक्ट की वीडियो चाहते हैं कि आप किसी और सब्जेक्ट के बारे में भी जानें तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। I hope कि ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल रही हो। Thank you for watching Education Tech Flow.